Good morning my dear student आज का हमारा विषय है हिंदी और ये आपकी हिंदी की बुक है, ठीक है? आज हम वर्णमाला का अगला स्वर लिखना सीखेंगे क्योंकि हमारा पिछला वीडियो स्वर ए में पर था, ए एड़ी का। तो आज हम स्वर ए ऐनक का लिखना सीखेंगे, ठीक है बच्चों? तो मेरे साथ लिखना आप भी शुरू कीजिए। सो let start. सी सबसे पहले बच्चों एक स्लीपिंग लाइन बनाना है, ठीक है? क्या बनाना है हमें? स्लीपिंग लाइन बनाना है, ठीक है? Then we draw one standing line, मतलब एक खड़ी रेखा। ये क्या है हमारी? स्टैंडिंग लाइन, खड़ी रेखा। उसे जोड़कर तिरछी रेखा, ये क्या है? तिरछी रेखा। और उसे, ये क्या है? तिरछी रेखा, और उसे ऐसे घुमा दीजिए, ठीक है? फिर एक खड़ी रेखा, उसे भी ऐसे घुमा दीजिए, मतलब वन मोर स्टैंडिंग लाइन, और उसे थोड़ा सा ऐसे कर्व बना दीजिए। Then we draw one more slanting line, मतलब एक और तिरछी रेखा बना के उसे ऐसे घुमा दीजिए, अ स्मॉल कर्व। तो ये हमारा क्या बन गया? ए, ए ऐनक। Again we draw, first of all we draw one sleeping line बच्चों, ये हमें क्या बनाना है? स्लीपिंग लाइन, आड़ी रेखा, ठीक है? फिर उसके बाद हमें एक क्या बनाना है? खड़ी रेखा, मतलब वन मोर स्टैंडिंग लाइन, उसे जोड़कर एक और तिरछी रेखा, ठीक है? और उसे ऐसे घुमा दीजिए। फिर वन मोर स्टैंडिंग लाइन, एक और खड़ी रेखा, और उसे भी ऐसे घुमा दीजिए, a small curve. Then we draw a one more slanting line, ठीक है? ये कौन सी लाइन है? स्लांटिंग लाइन, मतलब तिरछी रेखा, और उसे भी ऐसे घुमा दीजिए। तो ये हमारा क्या बन गया बच्चों? ए, ए ऐनक का। Again we draw, first of all we draw one standing line, मतलब एक खड़ी रेखा, उसे जोड़कर तिरछी रेखा और ऐसे घुमा दीजिए, मतलब one more, sorry, one standing line and one slanting line, join a small curve. Then one more standing line and a small curve, मतलब एक और खड़ी रेखा और उसे ऐसे घुमा दीजिए, ठीक है? उसके बाद आड़ी रेखा, मतलब स्लीपिंग लाइन बनाइए। उसके बाद वन स्लांटिंग लाइन मीन्स तिरछी रेखा बनाइए और उसे ऐसे घुमा दीजिए। तो ये बन गया हमारा ए ऐनक का। So as this way we learn and write A. आज हमने क्या लिखना सीखा बच्चों हिंदी में? ए, ए ऐनक का लिखना सीखा है, ठीक है? तो thank you बच्चों, bye bye, take care, be safe and stay at home.